नमस्कार में उप्रिया विहारी नियूज में आपका स्वागत है। क्योंकि अब पहला मौका था जो भारत में किसी COVID-19 संक्रमित मरीज की पुष्टी हुई थी और स्वास्त विभाग के लिए भी यह नया मामला था क्योंकि इससे पहले लगा था दूसरे देश में इस वाइरस को लेकर खबरे आ रही थी। गई पॉजिटिव शात्रा एक बार फिर से COVID-19 की चपेट में आ गई है। इसकी पुष्टी स्वास्त विभाग के तरफ से की गई है। इसके साथ ही एंटिजन की रिपोर्ट भी नेगेटिव आई है। लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि कम लक्षन का संख्रमन चात्रा में फिलहाल बताय जा रहा है। इंडियन एक्स्प्रेस की तरफ से साजा की गई रिपोर्ट के अनिसार केरल लोटी चात्रा ने कोविड-19 वाक्सीन की एक भी डोज अभी तक नहीं ली थी। जिसके बाद अब एक बार फिर से वो कोविड-19 पॉजिटिव पाई गई है। इस समय वो घर पर है और पूरी तरीके से ठीक है। आपकी ज़ानकारी के लिए आपको बता दे कि देश में COVID-19 के मामलों में गिरावट अब जाकर देखने को मिल रही है। दूसरी लहर के बाद सिती सामाने होती नजर आ रही है। ऐसे में COVID-19 के अलग-अलग मामले सामने आ रहे हैं जिसके कारण स्वास्तविभाग महकमा भी काफी ज़्यादा परिशान नजर आ रहा है। हाला कि IMA ने हाली में तीसरी लहर को लेकर भी चेतावनी जारी कर दी है जिसके तहत IMA ने साफ शब्दों में कहा है कि जिस तरीके से COVID-19 के मामलों में बढ़ोतरी देखी गई थी उसे साब से तीसरी लहर ज्यादा दूर नहीं है क्यूंकि जैसे ही नियमों में थोड़ी ध रिश्वान नजरार है इन सबके बावजूद हैरान करने वाली बात ये है कि कोरोना की लहर में भारत में कई लोगों की जान जा चुकी है हाला कि लोग इससे भी सबक नहीं सीख पाए हैं और दुबारा से वही गलती करते नजरार हैं जिसके कारण तीसरी लहर का आना यानिक निश्चिंत रूप से तैमान रहे हैं इसके साथ ही तमाम राजियों में कोबिड-19 के मामलों में कमी के साथ ही अनौकी प्रोकरिया भी शुरू कर दी गई है और बाजार भी पहले की तरह खोले जा रहे हैं लेकिन लोगों से बार बार यही अपील की जा रही है कि लेही कोबिड-19 के मामलों में थोड़े समय के लिए स्थिरता आई है लेकिन लोगों ने अगर नियमों का पालन नहीं किया तो वो दिन दूर नहीं जब मामलों में एक बार फिर से उच्छार देखने को मिलेगा और लोग एक बार फिर से घरों में क्याद हो सकते हैं इसके सबी लोगों से अपील है कि कोबिड-19 के मामले में को हलके से ना ले और बेबचर घर से बाहर ना निकले अगर निकले भी तो नियमों का पालन जरूर करे इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद